हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दही से बना एक face pack जो आपको instant glow देने वाला है। देखिए, गर्मियों में क्या होता है, हमारी स्किन बहुत डल हो जाती है और फिर हम सोचते हैं कि हम क्या अप्लाई करें जो हमारी स्किन पर एकदम ग्लो आ जाए। तो वही face pack मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है वो हम देख लेते हैं। स्वागत है आपका मेरे चैनल priyanka's tips में। तो हमें सबसे पहले चाहिए दही। दही गर्मियों में सभी के घरों पर मिल जाता है, तो आपको दही लेना है और बेसन लेना है। अभी मैं इसमें दो इंग्रेडिएंट और ऐड करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम एक से डेढ़ चम्मच जो है वो दही ले लेंगे। इसे आप अपने फेस पर, पैरों पर, हाथों पर, बैक पर, नेक पर, कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं जहाँ आपको लगता है कि आपकी स्किन डल है। तो हमने इन दोनों को ऐड कर लिया है। थर्ड, जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है हमारा हनी। तो ये भी सभी के घरों में होता है। हाफ स्पून के करीब आपको हनी इसमें ऐड करना है। और फोर्थ इंग्रेडिएंट जो हम लेने वाले हैं वो भी शायद आप सभी के घरों में मिल जाएगा और वो है रोज़ वाटर। चाहे आपने घर पर बनाया हो, चाहे आपके पास किसी भी ब्रांड का हो, चलेगा। अगर आपको नहीं आता कि घर पर हम रोज़ वाटर कैसे बना सकते हैं तो उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये face pack जो है मेरा बन के तैयार है। आपको इतना बनाना है कि वो टपके ना, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। तो ये अच्छे तरीके से मेरा पैक जो है बन गया है। अब हम इसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने से पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है कि अपने फेस को अच्छी तरीके से क्लीन करना है। कोई भी क्रीम, मॉइस्चराइज़र या डर्ट आपके फेस पर नहीं होनी चाहिए। तो फेस वॉश से अच्छे तरीके से अपने फेस को क्लीन कर लें। अब हम जानते हैं कि ये चारों चीज़ें जो हमने अपने face pack में ऐड की है, इनका क्या काम है। देखिए, दही जो होता है वो झुर्रियों को यानी कि रिंकल्स को कम करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है, डार्क सर्कल को रिड्यूस करता है, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है तो पोर्स को मिनिमाइज करता है। इसमें होता है लैक्टिक एसिड जो पिंपल्स की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है, जो कि ऑयली स्किन वालों के साथ बहुत ज़्यादा होता है। अब हम बात करते हैं हनी की। हनी स्किन को टाइट करता है, पोर्स को डीपली क्लीन करता है, डेड सेल्स को रिमूव करता है, स्किन पर ग्लो लाने का काम करता है। देखिए, बात करते हैं बेसन की। बेसन जो है वो टैनिंग को रिमूव करता है। आजकल गर्मियां हैं तो सन टैन सभी को हो जाते हैं, उसको रिमूव करता है, आपकी स्किन को ग्लो प्रोवाइड करता है, स्किन को टाइट करता है, फाइन लाइंस और रिंकल्स को भी कम करता है। और रोज़ वाटर जो है वो हमारे पीएच लेवल को बैलेंस करता है, स्किन पर ग्लो लाने का काम करता है। अगर आपको सनबर्न हो गए हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चारों ही इंग्रेडिएंट हमारे फेस के लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। आप एक बार इस face pack को ट्राई करके देखिएगा, हफ्ते में आप दो से तीन बार भी इसको ट्राई कर सकते हैं। तो मैंने अपने फेस पर और नेक पर अप्लाई कर लिया है। इसको सूखने का टाइम देंगे, पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे इसको सूखने में। तो मेरा पैक जो है वो सूख चुका है, मतलब बीस मिनट के करीब लगा था। पंखे के बिल्कुल नीचे नहीं बैठना है, नहीं तो ये जल्दी सूख जाएगा और अच्छा काम नहीं करेगा।
ल्यूक वार्म वाटर से मैंने इसको वॉश किया है और मेरा फेस मतलब एकदम ग्लो करने लगा है। मतलब एकदम से ये भी नहीं है कि मैंने एक बार ट्राई किया है और बिल्कुल ट्यूबलाइट वाला ग्लो दे दिया है, लेकिन पहले से बहुत अच्छा मेरा फेस ग्लो कर रहा है, स्किन जो है वो एकदम स्मूथ हो गई है। तो आप एक बार इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, thank you for watching.